स्टार प्लस के शो अनुपमा में अब आने वाला है ट्विस्ट जब अपना बोर्या विस्तरा बायान काव्या पहुंचेगी शाहाउस जी हाँ आपने बिल्कुल ठीक सुना काव्या आप किसी के ऊपर भी भरोसा नहीं करने वाली है ना ही अनुपमा पर और ना ही अपने प्यारे वन्राज पर काव्या को अब ये शक हो चुका है कि शायद वन्राज फिर एक बार अपनी पत्नी अनुपमा और अपनी फैमली के पास वापस लोट सकता है जिस वज़े से अब काविया एक अदम उठाने वाली है कि अब काविया भी पहुँचने वाली है शाहाउस रहने वनराज के साथ वही आने वाले एपिसोड में ऐसा दिखाया जाएगा कि अब अनुपमा को वनराज के करीब बिल्कुल भी नहीं रहने देगी काविया और अब हर देखभाल से लेकर छोटी मोटी बातों से लेकर चेकप कराने तक काव्या सारी जिम्मेदारिया एक बार फिर अनुपमा से वापस लेने वाली है और साथ ही अनुपमा को ये ताना मारते हुए भी दिख सकती है काव्या कि भाई मैं करती हूँ असलियत में वनराज से प्यार और जूटी देखबाल का और जूटी परवाह दिखाने वाले सिर्फ कुछ समय के लिए ही परवा करते हैं मैं मन वनराज से सच्चा प्यार करती हूँ इसलिए वनराज की देखभाल सिर्फ मैं ही करूँगी अब क्या होगा इस पर अनुपमा का रियाक्शन ये तो वक्त ही बताएगा क्या फिर से एक बार बाग काव्या को ठपड़ जड़ शाहाद से बाहर करेगी जानने के लिए अभी लाइक कीजिए इस वीडियो को और साथ साथ कमेंट कर हमें जरूर बताएग और सब्सक्राइब कर दीजिए हमारा चैनल सब्सक्राइब अबर चैनल और हिट तो बेल आइकन तो गेट लेतेस्ट अपडेट आफ यूर वर्ड